Makar Sankranti हो और til ke ladoo ना खाए जाएं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। सबसे पहले एक कप वाइट तिल धीमी आंच पर किसी हैवी बर्तन में दो से चार मिनट तक भून लीजिए। ज़्यादा भूनेंगे तो वो कड़वे हो जाएंगे। अब 100 ग्राम हम मावा लेंगे और सवा सौ ग्राम गुड़ लेंगे। गुड़ को छोटा-छोटा काट लीजिए। जब तक तिल ठंडे हो रहे हैं तब तक कढ़ाई में दो टीस्पून घी लें और उसमें मावे को अच्छे से भून लें। अगर घर में मावा ना हो तो इतनी ही क्वांटिटी में मिल्क पाउडर डाल दीजिए और साथ में आधा कप दूध डाल दीजिए और फिर उसको भून लीजिए। घर में ही रेडीमेड मावा तैयार हो जाएगा। अब इसी में गुड़ भी पिघला लें। गुड़ को अधिक देर तक नहीं भूनना है, नहीं तो लड्डू बहुत सख्त बनेंगे और दांतों में भी चिपकेंगे। तिल ठंडे होने के बाद मिक्सी में दरदरा पीस लें और उन्हें गुड़ मावे के मिक्सचर में मिलाकर लो हीट पर दो तीन मिनट तक पका लें। सर्दियों में गुड़ तो खाना ही चाहिए और साथ में तिल मिल जाए तो और भी अच्छा। बन जाने पर आप चाहें इसकी बर्फ़ी बनाएं या लड्डू, आपकी मर्ज़ी। मैं तो इनके लड्डू बना रही हूँ। पूरा ठंडा होने से पहले ही पानी या घी का हाथ लगाकर लड्डू बना लीजिए। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट भी करना ना भूलिएगा। डेकोरेशन के लिए इसके ऊपर कोई भी मेवा लगा लीजिए, चाहे काजू हो चाहे पिस्ता। सर्दियों का गिफ्ट है ये मिठाई, खुद भी खाइए औरों को भी खिलाइए। देखा कितनी जल्दी और आसानी से तैयार हो जाते हैं।